दोस्तों पिछली वीडियो में हमने तारों के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त की थी. आज के इस वीडियो में हम एक बार फिर तारों से रलेटट कुछ फैक्ट्स के बारे में बात करेंगे. दोस्तों नमस्कार आप देख रहे हैं History Again. अगर आपने इस वीडियो का पार्ट वन नहीं देखा, तो उसके लिए मैंने आई बटन पर लिंक दे दी है, आप वहाँ पर जाकर इस वीडियो का पार्ट वन देख सकते हैं. आईए शुरू करते हैं. नमबर वन, लोग सदियों से उत्तरी धुरूफ तारे को दिशा जानने के लिए प्रयोग करते आ रहे हैं, क्योंकि अन्य सिताले चलते रहते हैं, लेकिन यह आस्मान में एक जगा फिक्स है. नमबर टू, जितना बड़ा तारा उतनी ही कम उसकी आयू उदाहरन के लिए, एतर करीनी, तारे को ही ले लिजिए, ये सूर्य से 150 गुना बड़ा और 40 लाग गुना ज्यादा उर्जावत सजित करता है. ये बस कुछ लाग साल का ही महमान है, बलकि सूरज अभी करोडों साल तक जिएगा, ये तारा कभी भी सुपनोवा में बदल सकता है. नमबर थ्री, हमारी आकाश गंगा में तारे सूर्य से भी बड़े हैं, परंतु ज़्यादा दूरी होने के कारण ये हमें छोटे-छोटे दिखाई देते हैं. नमबर फोर, कई तारों का तापमान तो सूर्य के तापमान से कही अधिक हैं. नमबर फाइव, आसमान में नंगी आखों से केवल 9,096 तारे ही देखे जा सकते हैं. नमबर 6, तारे एक दुसरे से काफी दूर स्थित हैं. उनके बीच की जगा धुल कनो और गैसों से भरी हैं. ये गैस हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन और नाइट्रोजन का मिश्रण होती हैं. नमबर 7, तारो का जीवन उनके आकार पर निर्भर करता है. जितना बड़ा तारा होगा उसका जीवन उतना ही कम होगा और जितना तारा छोटा होगा उसका जीवन उतना ही ज्यादा होगा. नमब एट, सूर्य भी एक तारा है, यो प्रित्वी के नजदीक होने के कारण बाकी तारों से बड़ा दिखाई देता है नमब नाइन, हमारी आकाश गंगा में हर अठारा दिन में एक नया सितारा बनता है नमब टेन, रात को हम आसमान में जितने भी तारे देखते हैं, वो सभी सूर्य से बड़े और ज्यादा चमकदार होते हैं दोस्तों आपको वीडियो में दी गई जानकारी कैसी लगी अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कमेंट करना ना भूले और अगर आप चैनल पर नए है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करें मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद जाए हिम